दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश, मैं हूं Devesh. दोस्तों डिस्क्लोज करना बेहद जरूरी है कि इस वीडियो के माध्यम से जो भी प्रॉफिट हमें प्राप्त होगा उसके 100% हिस्से का इस्तेमाल श्री चार्ट महालक्ष्मी जी की महिमा के प्रचार प्रसार में किया जाता है, ताकि अधिक से अधिक लोगों को उनकी कृपा का लाभ जल्दी से जल्दी मिल सके। अब दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे छह खबरों की। सबसे पहले हम चर्चा करेंगे Bangladesh में हिंदुओं की जो दुर्गति हो रही है और दुनिया में जो सन्नाटा पसरा हुआ है उसके बारे में, साथ में PhonePe और Paytm का घटनाक्रम वो हमारे स्टूडेंट्स के बेहद काम का है। साथ में मोदी साहब ने कह दिया है ऐलान रिफाइनिंग कैपेसिटी और क्रूड ऑयल की डिस्कवरी को लेकर रेलवे से जुड़ा हुआ घटनाक्रम, और अडानी ने भाई साहब कैसे टर्न अराउंड मारा है, पलटी मारी है बहुत जबरदस्त। हर घटनाक्रम आपके लिए रोचक रहने वाला है, इसलिए आनंद के साथ निश्चिंत होकर वीडियो देखिएगा। सबसे पहले दोस्तों फोटो तो आप देख रहे हो भाई साहब, साथ में आप अपने कान भी खड़े करके बताइए कि क्या आपको सुनने में आया, क्या यूनाइटेड नेशंस में, अमेरिका में, यूरोप में, बीबीसी में, पाकिस्तान में, Bangladesh में कहीं भी इस घटनाक्रम के बारे में विरोध प्रदर्शन हुए? क्या यूएन जनरल सेक्रेटरी ने इस घटनाक्रम की निंदा करी? जवाब मिलेगा नहीं, नहीं, नहीं। हमारे देश में जो कम्युनिस्ट कौवे हैं उन्हें भैया काव काव करने की भी फुर्सत नहीं है। सेकुलर सांप हैं वो अपने अपने बिलों में घुसे हुए हैं। क्यों? क्योंकि भैया हमला हिंदुओं पर हो रहा है। ये दोस्तों सिद्ध करता है कि जिसकी लाठी उसकी भैंस होती है, जंगल का कानून है। रही बात Bangladesh की, रही बात पाकिस्तान की, तो ये आईएमएफ के बेल आउट के लिए खड़े हैं ना, तो ये इसीलिए खड़े हैं और ये भविष्य में भी खड़े रहेंगे, क्योंकि भाई साहब ये लोग Hindu धर्म का अपमान कर रहे हैं, Hindu धर्म की हाय लग रही है। आप स्वयं देख लीजिए, अगर आप महालक्ष्मी जी का ऐसा अपमान करोगे तो भाई साहब आप दुनिया लूट लो, रहोगे आप भिखारी ही। हजार डेढ़ हजार सालों से ये लोग लूटते ही आए हैं, लेकिन आज असलियत यह है कि आईएमएफ के दरवाजे पर घुटने टेके बैठे हुए हैं और इनकी ये हालत बनी रहेगी, क्योंकि भाई साहब इनको पता ही नहीं है कि इनकी असली समस्या की जड़ कहां पर है। इसी बीच दोस्तों PhonePe ने एक बहुत बड़ी सुविधा दी है कि साहब अगर आप यूएई, सिंगापुर, मॉरिशस, नेपाल, भूटान जाते हो और वहां आपको पेमेंट करना है वहां की करेंसी में, तो UPI के जरिए पेमेंट हो जाएगा और आपके भारतीय बैंक अकाउंट से पैसा कट भी जाएगा। मतलब भैया फॉरेक्स कार्ड ले जाने की, करेंसी एक्सचेंज करने की कोई टेंशन नहीं है, सिर्फ मोबाइल होना चाहिए, मोबाइल में UPI इंटरनेशनल ऐप होना चाहिए। इन पांच देशों में कोई दिक्कत नहीं आएगी और जल्दी ही दस और देशों में ये सुविधा उपलब्ध होगी। भारतीय UPI का जलवा दुनिया में बिखर रहा है, आपके सामने है। इसी बीच दोस्तों देखिए Paytm के रिजल्ट आए हैं। रिजल्ट में भैया बोल रहे हैं कि हमें operating profit हुआ है और घाटा कम हो रहा है। बहुत अच्छी बात है, आपका रिजल्ट बहुत अच्छा है। प्रॉफिट आने में अभी समय लगेगा, कैश फ्लो जनरेशन में अभी समय लगेगा, लेकिन दोस्तों देखिए सारी ब्रोकरेज मिले सुर मेरा तुम्हारा के गाने गा रही हैं। क्यों भैया? Paytm के टारगेट बढ़ाने हैं, सौ सौ परसेंट, सत्तर सत्तर, अस्सी अस्सी परसेंट टारगेट बढ़ाए हैं। क्या हुआ भैया अचानक से Paytm भैया सोना बनाने लगी? मतलब भाई साहब क्या है ये, दाल में कुछ काला है या पूरी दाल काली है? ऐसा क्यों है? पॉइंट जा है भैया कि बड़े-बड़े लोगों ने भैया ऑलरेडी पोजीशन बना रखी है Paytm में। अब भैया जनता को फांसना है, जनता को टिपा के वो फिर निकल लेंगे। दोस्तों वो गाना है, बस यही अपराध मैं हर बार करता हूँ, आदमी हूँ आदमी से प्यार करता हूँ। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, अगर आदमी आदमी पर अंधाविश्वास करने लगे तो वो अपराध होता है, और यही जनता भी कर रही है। आप देख लो, आज एक समय तो भैया Paytm में बीस परसेंट का सर्किट ठुका हुआ था। हम भी सोच रहे हैं भैया ऐसी कौन सी आंधी चल रही है, आसमान से पैसे टपक रहे हैं, भैया तुम बीस बीस परसेंट के सर्किट पे चढ़ चढ़ के ले रहे हो। पॉइंट जा है भैया कि हमने आपको जो टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस की क्लास सिखाई है भैया जी, उस पर अडिग रहो, क्योंकि भाई साहब हम बार बार कह रहे हैं, फिर से कहेंगे, आज दुनिया में अगर कोई व्यक्ति चाहता है कि आपका पैसा बने तो वो सिर्फ एक आदमी है, सिर्फ एक आदमी है, आप स्वयं खुद। इसलिए भाई साहब अपने लिए स्वयं एनालिसिस कीजिए, टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस। यदि आप ब्रोकरेज पर TV, YouTube, Telegram, Instagram, Facebook पर निर्भर रहेंगे तो उनके एक्सपर्ट आपको फ्री में टिप, फ्री में एडवाइस, फ्री में रिकमेंडेशन देंगे जरूर, लेकिन भाई साहब बदले में आपको पता भी नहीं लगेगा और आपको भटे के भाव बेच दिया जाएगा खुले बाजार में। इसी बीच दोस्तों बड़े-बड़े विद्वान लोग कहते हैं कि अरे यार मोदी जी के शासन काल में कछु नहीं हुआ है, कुछ भी नहीं हुआ, टाइम पास हो रहा है, तो ये क्या है बताओ आप। हंड्रेड परसेंट रेलवे Electrification होने जा रहा है। अब दोस्तों आपको हमारा खुला चैलेंज है, आप जो है पूरा यूट्यूब, पूरा गूगल छान मारिए, एक पर्यावरणवादी आपको मिल जाए जिसने रेलवे Electrification के लिए विरोध प्रदर्शन किया हो तो बताओ आप हमें। जिस काम से वास्तव में पॉल्यूशन कम होता है, जिस काम से दूसरे देशों पर हमारी निर्भरता कम होती है, हमारे कच्चे तेल का इंपोर्ट घटता है, रोजगार बढ़ते हैं, प्रदूषण कम होता है, ये पर्यावरण के इन बड़े-बड़े रक्षकों ने कभी भी रेलवे Electrification की ना तो मांग करी ना समर्थन किया। ये विरोध प्रदर्शन करेंगे, ये सड़कों पर आंसू बहाएंगे, कब? जबकि फैक्ट्री को बंद करानी होगी, न्यूक्लियर पावर प्लांट बंद कराना होगा, बंदरगाह को जो है रोकना होगा। पॉइंट जा है भैया कि विदेशों से फंडिंग नहीं मिलती जब पर्यावरण प्रदूषण को रोकने के लिए रेलवे का Electrification किया जाता है। भारत की प्रगति की राह में रोड़ा अटकाने से विदेशों से दलाली खाने मिलती है। इसी बीच भाई साहब संसद में भाषणबाजी चल रही है अडानी को लेकर, लेकिन आप देख लीजिए असलियत ये है, आंकड़े ये हैं, अडानी के शेयर ने तीन दिनों में रिकवरी मारी है। अगर आप नीचे से देखो तो अस्सी से नब्बे सौ परसेंट तक रिकवरी आ गई है। स्वयं अडानी ने पैसे फेंक के मुंह पे मारे हैं।
आठ से दस हजार करोड़ रुपए लौटाए हैं ताकि शेयर की प्लेजिंग खत्म हो, गिरवी रखे हुए शेयर वापस ले लिए हैं। इससे मार्केट में कॉन्फिडेंस आया है और शेयर्स ने भी रिकवरी मारना चालू कर दिया। शेयर के भविष्य के बारे में हम रिकमेंडेशन नहीं करते। बड़ा सवाल यह है कि जो लोग आज भारत का दामन गंदा करने के लिए अमेरिकी कीचड़ का, हिंडनबर्ग के कीचड़ का सहारा ले रहे हैं, उनको आप देशभक्त और देशद्रोहियों में से कौन सी कैटेगरी में रखोगे, ये इसका निर्णय आप कीजिए। ये लोग कौन हैं जो विदेशी हमला होने पर देश के साथ खड़े ना होकर विदेशियों का, गोरों का साथ दे रहे हैं। और इसी बीच दोस्तों देख लीजिए, भारत में बड़े कच्चे तेल के और गैस के भंडार हैं, आप सभी को पता है, हमें भी अनुमान है, लेकिन भाई साहब उनसे कच्चा तेल खोजने नहीं दिया गया। क्यों भैया जी? Defence, भैया जी स्पेस की दिक्कत हो जाएगी, भारतीय सुरक्षा को खतरा है, अंतरिक्ष विज्ञान को खतरा है। अरे भैया जी, खतरा अगर किसी को था तो पिछली सरकारों को मिलने वाले चंदा और चांदनी को था। विदेशों से कमीशन खोरी चलती रहे, ऑयल फॉर फूड स्कैम चलता रहे, इसलिए इन्होंने भारत में कभी कच्चे तेल का, गैस का दोहन नहीं होने दिया। और मोदी सरकार ने एक झटके में Defence मिनिस्ट्री और स्पेस मंत्रालय से कहा कि भैया जी काहे सर्टिफिकेट लिए बैठे हो, काहे कागजों पर बैठे हो, इस जगह को खाली करो। दोहन के लिए ड्रिलिंग भैया चुनिंदा इलाकों में किया जाएगा, कम से कम आप देखने तो दो कहां कहां कच्चा तेल है। दस लाख स्क्वायर किलोमीटर का जो एरिया था जिस पर भैया जी No-go का बोर्ड लगा रखा था, भैया जी यहाँ मत आओ, यहाँ मत आओ, यहाँ मत आओ, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, उस पूरे एरिया को खाली कर दिया गया। अब जिसके पास टेक्नोलॉजी होगी वो आके भाई साहब खोज कर ले। ये तरीका होता है भैया जी प्रोडक्शन बढ़ाने का। ना सिर्फ हम प्रोडक्शन बढ़ा रहे हैं दोस्तों, ध्यान दीजिए, हम अपनी रिफाइनिंग कैपेसिटी को भी डबल कर रहे हैं। दुनिया में अभी कहीं पर भी रिफाइनिंग कैपेसिटी खड़ी नहीं हो रही है, भारत कर रहा है। कारण सिर्फ यही है कि हमें पता है भाई साहब, वो पक्का विश्वास है पेट्रोल डीजल एक दिन में खत्म नहीं होंगे। अमेरिका, यूरोप सब हमसे आज डीजल पेट्रोल खरीद रहे हैं, भविष्य में भी खरीदते रहेंगे। अंतर सिर्फ यही होगा कि अभी हम रूसी तेल छान रहे हैं, भविष्य में हम अपना भारतीय तेल छान के पूरी दुनिया के कच्चे तेल के मार्केट पे एक छत्र राज्य स्थापित करेंगे। इसी बीच दोस्तों खबरें आ रही हैं कि साहब डेल, जिसके लैपटॉप आते हैं, वो भी भैया सात हजार लोगों की नौकरी काट रही है, हलाल कर रही है। भाई साहब अब आपको भी टेंशन रहती होगी कि भाई साहब अगला नंबर कहीं मेरा तो नहीं होगा, कहीं मेरी नौकरी तो नहीं जाएगी। तो भाई साहब ये टेंशन बेताल की तरह आपकी पीठ पर लटकी रहेगी। कब तक? जब तक आपके पास होगा आय का एक सोर्स। आय के मल्टीपल सोर्स पैदा कीजिए जिसमें आपकी मदद करेगी बाजीराव की वेल्थ क्रिएशन स्ट्रेटजी, जिसे हमने पढ़ाया है आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स में, और आचार्य चाणक्य की हेजिंग स्ट्रेटजी जिसे हमने पढ़ाया है आत्मनिर्भर फ्यूचर्स एंड आत्मनिर्भर ऑप्शंस कोर्स में। जिस कोर्स में आपकी श्रद्धा है उसे ज्वाइन करने के लिए लिंक मिल जाएगी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उस पर क्लिक करके अपना पसंदीदा कोर्स ज्वाइन कर लीजिए। धन्यवाद। जय श्री राम।